Four sectors to watch if PM Narendra Modi wins his third term. Politicise करने की कोशिश यहाँ पे नहीं कर रहे हम, जो एक ओवरऑल थॉट प्रोसेस होना चाहिए, मतलब थोड़ा सा ज्यादा प्रैक्टिकल वे से अगर हम सोच रहे हैं अभी तो उस एंगल से हम थोड़ा एक ये चार सेक्टर्स पे हमने फोकस करना चाहिए ऐसा मुझे लगता है, और इसीलिए ये वीडियो हम आप लोगों के सामने लाए हैं। नोट्स भी निकाले थे मैंने, कल शेयर भी किए हैं ट्विटर पे, ये सारी चीजें शेयर की है। अब थोड़ा सा उसको डिटेल एक्सप्लेनेशन करने की कोशिश मैं यहाँ पे करूंगा। तो पहला जो सेक्टर है, अगर ये गवर्नमेंट फिर से एक बार आती है तो वो रहेगा मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर। हमने ऑलरेडी देखा है मेक इन इंडिया पे जो जिस तरीके से एक फोकस रहा है इस गवर्नमेंट का, और आने वाले समय में ये एम्फेसिस और ज्यादा बढ़ सकता है। सो मैन्युफैक्चरिंग को बूस्ट करना, एक्सपोर्ट्स को बूस्ट करना एंड लॉन्ग टर्म बेसिस पे सस्टेनेबल जॉब क्रिएशन करना, इसके लिए मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर पे फोकस करना बहुत ज्यादा जरूरी है। मैन्युफैक्चरिंग एंड services सेक्टर, ये दो सेक्टर्स होते हैं जो मतलब हमने देखा है कि services सेक्टर से हमने एक अच्छा खासा जीडीपी ग्रोथ इंडिया का होता हुआ देखा है। बट services सेक्टर एक ऐसा सेक्टर होता है कि जहां पे रिप्लेसमेंट ऑफ वर्कफोर्स जो है ना वो काफी आसानी से हो सकता है कंपेयर टू मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर। तो ये चीज समझना बहुत जरूरी है, और इसीलिए अगर आपको सस्टेनेबल ग्रोथ लानी है अपनी इकोनॉमी में और मैक्सिमम लोगों को इंक्लूड करना है, because services sector में थोड़ा सा आ, मतलब जो लेबर का एक एंगल हम देखेंगे तो वहां पे व्हाइट कॉलर लेबर ज्यादा हो सकता है, blue collar labour manufacturing sector में ज्यादा हो सकता है, और वहां पे अगर उस उस तबके को ऊपर लाना है तो उसके लिए मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर पे फोकस करना बहुत ज्यादा जरूरी है। I think वही फोकस गवर्नमेंट का इस बार भी हो सकता है। तो मेक इन इंडिया को और ज्यादा एग्रेसिवली आगे लिए लेके जाया जा सकता है। आ, और भी कुछ बिल्स है जो क्लियर किए जा सकते हैं, उसको नई तरीके से अडॉप्ट किया जा सकता है, जैसे कि लैंड एक्विजिशन बिल हो, लेबर लॉज के बारे में हो, या फिर ईज ऑफ डूइंग बिजनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से हम बात करेंगे तो उस पर फोकस गवर्नमेंट कर सकती है फॉर मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर। हमने ऑलरेडी देखा है प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम्स जो एक अराउंड 14 सेक्टर्स में, if I am not wrong, already उन्होंने इंक्लूड किया है, तो उसको और ज्यादा एक्सपैंड किया जा सकता है। अलाइड सेक्टर्स को भी उसमें इंक्लूड किया जा सकता है, तो उस पर भी फोकस होना चाहिए। और फॉरेन इन्वेस्टमेंट को अट्रैक्ट करने के लिए बहुत सारे टैक्स कट्स या रिबेट्स दिए जा सकते हैं। बहुत सारे ट्रेड एग्रीमेंट्स जो लास्ट स्टेज ऑफ निगोशिएशंस में है, जैसे कि ईयू के साथ हो, यूके के साथ हो, या फिर गल्फ नेशन के साथ हो, तो वो सारी चीजें यहाँ पे फाइनलाइज हो सकती है in the third term, and that's why manufacturing is one sector जिसपे आपका फोकस होना चाहिए। नेक्स्ट सेक्टर जिसपे आपका फोकस होना चाहिए वो है न्यू एज टेक्नोलॉजी सेक्टर। तो हमने ऑलरेडी देखा है सेमीकंडक्टर एक्टिविटी को पे फोकस गवर्नमेंट का ज्यादा है। गुजरात में जिस तरीके से इन्वेस्टमेंट्स आए हैं, आसाम में जिस तरीके से इन्वेस्टमेंट्स आए, तो I think ये एक सेगमेंट है जो ऑटोमेशन की तरफ अगर जाना है हमें तो उस केस में सेमीकंडक्टर इंडस्ट्री को पे फोकस करना होगा और डिपेंडेंसी ऑन फॉरेन मार्केट्स जो है वो डिक्रीज करनी होगी, तो उस पर भी गवर्नमेंट फोकस कर सकता है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस रिलेटेड स्टार्टअप्स हो या उसके रिलेटेड इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट पे भी कम गवर्नमेंट की तरफ से फोकस किया जा सकता है। ऑलरेडी हमने देखा है रिसर्च के लिए जो एक फंड बनाया गया है, इनोवेशन फंड, उस पर और ज्यादा एलोकेशन गवर्नमेंट के साइड से हो सकते हैं। गवर्नमेंट का एम्फेसिस स्पेस इंडस्ट्री पे भी हो सकता है, इलेक्ट्रिक व्हीकल्स पे भी uh, एक अच्छा खासा फोकस गवर्नमेंट का है। जो भी इनोवेटिव टेक्नोलॉजीज आ रही है सामने, आई थिंक उस पर और ज्यादा फोकस गवर्नमेंट का बढ़ सकता है। तो इसीलिए न्यू एज टेक्नोलॉजी सेक्टर पे भी आपको फोकस करना है। थर्ड सेगमेंट सेक्टर जो है वो है infrastructure development. So I think अगर हमें, जैसे हमने बोला था कि uh, एक सस्टेनेबल ग्रोथ लानी है तो मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर uh, होना जरूरी है, और उसी के लिए आई थिंक लॉजिस्टिक्स की अगर हम बात करते हैं, ओवरऑल ट्रांसपोर्ट की अगर हम बात करते हैं, तो रेल हो, रोड्स हो या पोर्ट्स हो, इसको अच्छी तरीके से डेवलप करना बहुत ज्यादा जरूरी है और उस पर गवर्नमेंट का फोकस सीधा सीधा नजर आता है। हमने हाईवेज वगैरह, रोड्स नेटवर्क वगैरह हमने देखा है, उस पर बहुत ज्यादा फोकस गवर्नमेंट का रहा है, उसी तरीके से और ये ज्यादा बढ़ सकता है। देन वंदे भारत ट्रेन्स की अगर हम बात करते हैं या फिर वंदे भारत ट्रेन्स का भी एक्सपोर्ट की बात यहाँ पे चल रही है, तो think all those factors will work really well. Minerals and metal sector पे भी गवर्नमेंट का फोकस हो सकता है। मिनरल रीच, मेटल रीच जो स्टेट्स है, आई थिंक उन वहां से और ज्यादा पार्टिसिपेशन आना बहुत ज्यादा जरूरी है। So sustainable growth backed by good infrastructure, I think ये चीजें चीजों पे गवर्नमेंट का बहुत ज्यादा फोकस यहाँ पे हो सकता है। फोर्थ सेक्टर जिस पे गवर्नमेंट का फोकस होगा वो है clean energy sector. So clean energy में हमने ऑलरेडी देखा इलेक्ट्रिक व्हीकल्स पे जो फोकस है गवर्नमेंट का, जो सब्सिडीज भी दी गई है, now the adoption has started, we have seen that. तो उसी के लिए जो चार्जिंग इंफ्रास्ट्रक्चर है उसके लिए बहुत ज्यादा इन्वेस्टमेंट गवर्नमेंट की साइड से भी हो सकता है, सब्सिडीज भी दिए जा सकते हैं for private investments to come into that, because immediately वो प्रॉफिटेबल नहीं होंगे, तो वहां पे गवर्नमेंट का सपोर्ट जरूरी होगा, वो गवर्नमेंट देगा। एंड और एक चीज है, मुझे लगता है जैसे एक तीन पेट प्रोजेक्ट्स हमने गवर्नमेंट के देखे थे अर्लियर वर्जन में। एक है जनधन योजना, जिस तरीके से फाइनेंशियलाइजेशन जो हुआ, मतलब लोगों का अकाउंट्स ओपन होना, जिन्होंने कभी देखा ही नहीं था बैंक को, I think number of accounts 50 crore से ज्यादा ओपन हो गए। I think that was a big success. उसी तरीके से स्वच्छ भारत में 11 करोड़ टॉयलेट्स, मतलब सबको लग रहा था स्वच्छ भारत स्वच्छ भारत मतलब ये थोड़ा जुमला टाइप से है, बट 11 करोड़ अगर टॉयलेट्स बन रहे हैं तो I think that is a big big success मुझे लगता है वहां पे। एंड देन अफोर्डेबल हाउसिंग में 4 करोड़ नए घर बनना, आई थिंक ये नंबर्स एक्चुअली बने हैं, हुए हैं। आई थिंक उसी तरीके से पीएम का सूर्य घर योजना, uh, ये जो एक मतलब रूफटॉप सन सन मतलब सनरूफ जो है।
आई थिंक वहां से मुफ्त बिजली योजना for solar rooftop adoption, I think ये एक जो पेट प्रोजेक्ट हो सकता है इस गवर्नमेंट का, अगर ये फिर से चुन के आते हैं उसको बहुत एग्रेसिवली इंप्लीमेंट किया जा सकता है। और जो हमारी डिपेंडेंसी है फॉर एनर्जी, मतलब बाहर से जो हम इंपोर्ट कर रहे हैं, आई थिंक वो कहीं ना कहीं अगर कम हो गई uh, तो obviously I think that is going to add a good amount of kitty towards our या फॉरेक्स किटी हमारी और ज्यादा वहां पे हो सकती है, which is going to be a very positive thing. So ये सारे फैक्टर्स जो है ये देखना होगा। सो इसीलिए ऐसा लग रहा है कि अगर ये गवर्नमेंट फिर से आती है तो ये चार सेक्टर्स जो है जो उस पर आपकी नजर होनी चाहिए। आशा करता हूं कि ये वीडियो भी आपको अच्छा लगा होगा। इन चार सेक्टर्स में से कौन से ऐसे स्टॉक्स है जो हमारे मॉडल पोर्टफोलियोज में है, ये आपको अगर पता करना है तो InvestYadnya dot in को विजिट कीजिए। इलेक्शंस आर ऑन, इलेक्शन ये प्रोमो कोड यूज कीजिए, काफी अट्रैक्टिव डिस्काउंट्स भी आपको मिल सकते हैं। InvestYadnya dot in को विजिट करना बिल्कुल मत भूलिएगा दोस्तों। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। जय हिंद।